तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आईसी TECH के यूट्यूब के चैनल पे। तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि आप अपने कंप्यूटर के लैपटॉप का स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। नॉर्मली होता क्या है कि जब हम लोग कंप्यूटर खरीद के लाते हैं, लैपटॉप खरीद के लाते हैं, वो तो चलता है बुलेट ट्रेन की तरह, एकदम फटाफट सारा काम होता है, सारा फाइल ओपन होता है। लेकिन धीरे धीरे होता क्या है कि आपका सिस्टम जो है वो स्लो होने लगता है। फिर आपको लगता है कि मेरा सिस्टम क्यों स्लो हो गया। तो इस ये जो प्रॉब्लम आज का ये आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें, इसमें हम आपको बताएंगे कि किस किस तरीके से आप अपने सिस्टम की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो में स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आज के हम लोग कंप्यूटर पर तो देखते हैं कि हमारा क्या-क्या तरीका है जिसके कारण हम अपने कंप्यूटर के स्पीड को बढ़ा सकते हैं। अगर आपका सिस्टम स्लो हो गया है काम करते करते तो आप अपने कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ाएंगे कैसे। तो पहला काम करना है आप लोगों को कि विंडोज़ अपडेट। तो यहाँ पे आपको सर्च विंडोज़ 10 में आपको यहाँ पे एक सर्च बॉक्स मिलता है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे लिखिएगा आप विंडोज़ अपडेट। तो विंडोज़ लिख के जैसे खाली विंडोज़ आप लिखेंगे तो यहाँ पे आपको विंडोज़ अपडेट सेटिंग आपको ऊपर में दिख जाएगा। तो आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सिस्टम में विंडोज़ अपडेट का सेटिंग्स खुल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा अप टू डेट दिखा रहा है, फिर भी अगर आपको आपका अगर अपडेट नहीं है या फिर लग रहा है सिस्टम स्लो है तो चेक फॉर अपडेट पे क्लिक कीजिएगा। तो अपडेट से क्या होता है, तो अपडेट से ये होता है कि कोई भी नया बग्स, बग मतलब होता है कि अगर कोई कोई सॉफ्टवेयर में कोई ख़राब खराबी आ जाती है या वायरस बोल सकते हैं कि अगर कोई वायरस आ जाता है तो कुछ कुछ वायरस या बग्स तभी ख़त्म होगा जब आपका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा। तो यहाँ पे हमारे सॉफ्टवेयर में भी कुछ अपडेट हैं, तो यहाँ पे देखिए एंटीवायरस का कुछ अपडेट हो रहा है, तो इसको अपडेट होने देते हैं। तो आप अपने सिस्टम को पहला काम कि अपडेट जरूर रखिए, अपडेट आपको करना होगा। तो यहाँ से हम लोग अपडेट कर लेंगे, इसको होने देते हैं हम। चलिए दूसरा तरीका हम लोग देख लेते हैं। तब तक यहाँ से आप लोग सिस्टम अपडेट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो पहला तरीका अपडेट करने के बाद आपका सिस्टम का स्पीड जो है नॉर्मली अच्छा हो जाता है। और दूसरा तरीका अगर वहाँ से भी नहीं होता तो दूसरा तरीका है हमारा स्टार्टअप ऐप। नॉर्मली होता क्या है कि जब आप कंप्यूटर ओपन करते हैं तो ऑटोमेटिकली जैसे विंडोज़ स्टार्ट होती है तो उसके साथ कुछ ऐप अपने आप काम करना चालू कर देता है। तो हम उसको आप बंद कर सकते हैं कि कौन सा ऐप काम करता है कौन सा ऐप नहीं, तो देखना चाहेंगे तो यहाँ पे आप सर्च कीजिएगा S T A R T start up apps. जैसे आप लिखेंगे स्टार्टअप ऐप्स तो आ जाएगा, यहाँ पे इसको ले लीजिएगा आप। स्टार्टअप ऐप लेने के बाद आप जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दिख जाता है कि विंडोज़ के साथ कौन कौन सा बैकग्राउंड में आपका ऐप जो है वो विंडोज़ के साथ रन होती है। तो यहाँ पे देखिए कि बहुत सारा ऐप आपको दिख रहा है कि ये सब विंडोज़ के साथ चलती है। हमारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर बहुत कम है तो आपको बहुत कम सॉफ्टवेयर का नाम दिख रहा है, नहीं तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर विंडोज़ के साथ चलती है। तो जो जो नहीं चलता आप उसको यहाँ से क्या कर सकते हैं, जिसका ज़रूरत आपको लगे, खैर ये आपका Realtek H D audio universal service है, तो इसको आप चाहें तो बंद कर सकते हैं, इससे आपका साउंड का दिक्कत होता है। तो ये चीज़ अगर आप चाहें तो जिसको चाहें आप बंद कर सकते हैं, जिसको चाहें तो आप ओपन रख सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि शुरू शुरू में ये सब ऐप हमको नहीं चाहिए तो ये सब ऐप आप काम आपका नहीं करेगा। जब आप इसको ओपन करेंगे ये तभी काम करेगा। तो यहाँ से आप बहुत सारे ऐप को क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं, जिसके कारण सिस्टम ऑन होने के साथ आपका सिस्टम जो है आपका रैम और हार्ड डिस्क प्रोसेसर जो है इस सबको चलाने में लग जाता है, तो वो सब आपका बच जाएगा, रैम आपका ज़्यादा इंगेज नहीं होगा इन सब सॉफ्टवेयर को चलाने में। तो यहाँ से आप चाहें तो सबको बंद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो ये आप देख लिए। दूसरा तरीका था कि स्टार्टअप ऐप को आपको बंद कर देना है, जो ऐप आप चाहते हैं वही काम करे, बाकी आपके कंप्यूटर में बहुत सारा सॉफ्टवेयर होता है तो आप सबको बंद कर दीजिएगा कि हम उसको ओपन करें वो तभी काम करे, ऐसे नहीं। तो दूसरा तरीका आप जान गए होंगे। अब तीसरा हमारा है बैकग्राउंड ऐप रनिंग। तो बैकग्राउंड में आपका, जैसे आपका मोबाइल में आप देखते होंगे कि मोबाइल में आपका क्या होता है कि बैकग्राउंड में बहुत सारा ऐप चलता है, तो कंप्यूटर में विंडोज़ 10 में भी होता है कि बैकग्राउंड ऐप। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका लिस्ट आ जाएगा कि आपके कंप्यूटर में कौन-कौन सा ऐप जो है, देखिए मेरा बंद था यहाँ पे, अभी हम आपको ऑन करके दिखा देते हैं कि कौन-कौन सा ऐप चल रहा है। तो जैसे आप यहाँ से आपका नॉर्मली 100% आप देखिएगा इसको खोल के आपका ये ऑन ही होगा। तो ऑन रहने से क्या होता है कि सारा सॉफ्टवेयर जो है वो देखिए आपका क्या है कि ये सब बैकग्राउंड में काम कर रहा है, ये आपका रैम ले रहा है, आपका प्रोसेसर ले रहा है, हार्ड डिस्क ले रहा है, नेटवर्क ले रहा है। तो इससे आपका कंप्यूटर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाता है। तो आपको अगर कोई चाहता है कि नहीं हमको ये सब ऐप बैकग्राउंड में चाहिए, तो आप बहुत सारे ऐप्स को जैसे अलार्म एंड क्लॉक रखिएगा तो अलार्म लगाए हैं तो वो काम करेगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमको मेरा सब बैकग्राउंड में कोई ऐप चले ही नहीं, तो आप यहाँ से डायरेक्ट बंद कर सकते हैं। और पार्टिकुलर अगर चाहते हैं कोई सिंगल सिंगल ऐप मेरा काम करते रहे कोई नहीं करे, तो आप एक एक को भी जाके ऑन ऑफ कर सकते हैं। लेकिन हम इसको यहाँ से क्या कर देते हैं, ऑफ कर देते हैं। इससे हमारा क्या होता है कि बैकग्राउंड में कोई भी ऐप नहीं काम करेगा जब तक कि हम उसको ओपन नहीं करते हैं। तो यहाँ से तीसरा तरीका आप जान चुके होंगे, बैकग्राउंड ऐप को आप बंद कर लेंगे। चौथा है सबसे मेन हमारा एड और रिमूव प्रोग्राम्स। तो एड और रिमूव प्रोग्राम में हम लोग क्या करेंगे कि जैसे आप लोग नया कंप्यूटर खरीदते हैं तो होता क्या है कि आप बहुत सारा एक्सपेरिमेंट करते हैं नया नया, तो उससे क्या होता है कि आपका बहुत सारा जो सॉफ्टवेयर होता है फालतू का आपके कंप्यूटर इंस्टॉल हो जाता है। जो आपका काम का है वो तो इंस्टॉल है ही है, उसके साथ बहुत सारा फालतू का भी हो रखा है। तो अब उससे होता क्या है कि आपका रैम प्रोसेसर पूरा बिजी होता है, उसी सब सॉफ्टवेयर को चलाने में आपका ड्राइव भी फुल हो जाता है। तो आपको करना क्या कि जो भी सॉफ्टवेयर का लिस्ट होगा आपको यहाँ पे दिख जाएगा। हम ऐसे सब दिन इस चीज़ को ख़त्म करते रहते हैं, लेकिन आपको दिख रहा है कि जो भी सॉफ्टवेयर आपको लगे कि मेरे काम का नहीं है, जैसे ये देखिए इसको हम ख़त्म कर देंगे तो इस पर क्लिक करेंगे, जैसे लगे कि आपको ये काम का नहीं है तो आप उसको क्या कर दीजिए, अनइंस्टॉल कर दीजिए, ये आपके कंप्यूटर से क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि कौन सा सॉफ्टवेयर हम चलाते हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर हम यूज़ करते हैं, तो वही आपको अपने कंप्यूटर में रखना है, बाकी आपको अपने कंप्यूटर से उसको हटा देना है। इससे फ़ायदा होगा कि आपका कंप्यूटर जो है वो स्लो काम करना बंद कर देगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक समझने में आप लोगों को। तो आप देख लीजिएगा, नेट से ये होता है कि जब आप नेट कंप्यूटर में कनेक्ट करके चलाते हैं तो बहुत सारा सॉफ्टवेयर अपने आप डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाता है, तो आप उसको कम इससे यहाँ से क्या कर सकते हैं, आसानी से हटा सकते हैं, जिससे आपका काम कंप्यूटर अच्छे से करेगा। पांचवा तरीका हमारा है, चार आप जान चुके हैं। पांचवा हमारा स्टोरेज सेटिंग्स, कि storage S T O R A G E storage लिखेंगे तो आपको यहाँ पे स्टोरेज सेटिंग्स आ जाएगा। इस स्टोरेज सेटिंग्स में आपको क्या होता है कि देखिए लोकल डिस्क सी आपको ये दिखाएगा कि आपका लोकल डिस्क सी जो है वो कितना है। तो यहाँ पे दिखा रहा है कि पैंतालीस जी बी यूज़ है एक सौ सत्तर जी बी में। और यहाँ पे अगर आपको दिखा रहा है कि ऐप एंड फीचर्स कितना ले रखा है, अदर में कितना, टेम्प्रोरी फाइल कितना है, सो मोर्स कैटेगरी पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूरा इसका जो फाइल है वो आपको पूरा डिटेल्स आपको दिख जाएगा कि कौन-कौन कितना ले रखा है। तो यहाँ पे आपको किसी को ज़्यादा छेड़ना नहीं है, छेड़ना है टेम्प्रोरी फाइल को आपको डिलीट कर देना है। हम ये मेरा मैं रोज़ सप्ते में हम ये डिलीट करते रहते हैं, इसी वजह से हमको यहाँ पे कम दिख रहा है, आप में ज़्यादा दिखेगा। तो आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। खुलने के बाद ये स्कैनिंग करेगा कि आपका कितना डाटा है। तो यहाँ पे देखिए आपको दिखा रहा है कि डाउनलोड में जो फोल्डर है ये स्कैन हो रहा है अभी, डाउनलोड में कितना है, जीरो पॉइंट निन्यानवे जी बी। मतलब डाउनलोड नाम का जो फोल्डर होता है, इंटरनेट से आप जो भी चीज़ डाउनलोड करते हैं तो वो आपका यहाँ पे है कितना भाई, जीरो पॉइंट निन्यानवे G B. Windows update cleanup है चार जी बी। विंडोज जो अपडेट हमारा हुआ रहता है उसका दिखा रहा है चार जी बी विंडोज अपडेट ले रखा है, डाउनलोड जीरो पॉइंट निन्यानवे जी बी रखा है। डिलीवरी ऑप्टिमाइज फाइल्स छः सौ साठ एम बी, रिसाइकल बिन इकतालीस एम बी, थंबनेल इकसठ एम बी। तो रिसाइकल बिन, डिलीवरी ऑप्टिमाइज, ये सबको आप ले लीजिएगा। और दो नहीं लेना है आपको, विंडोज अपडेट और डाउनलोड। डाउनलोड को अगर आप देख डिलीट करना चाहते हैं तो आप पहले एक बार जाके देख लीजिएगा कि डाउनलोड में आपका कौन-कौन सा फोल्डर है, कौन-कौन सा फाइल है जो आपके काम का है। अगर लगता है कि कोई काम का नहीं है तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि काम का है तो आपको क्या करना है कि जाके वहाँ से उस फाइल को पहले आप बाहर कर लीजिएगा, फिर यहाँ से डिलीट कीजिएगा। तो हम डाउनलोड को भी छोड़ देते हैं और इसको हम यहाँ से कर देंगे रिमूव फाइल। जैसे आप रिमूव फाइल क्लिक करेंगे तो जितना भी आपका कूड़ा कचरा था वो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, हट जाएगा। ठीक है, आप यहाँ से बैक आके देख लीजिएगा तो फिर आपको ये दिखाएगा, फिर से स्कैन करेगा कि हमारा टेम्प्रोरी फाइल कितना बचा है। तो चार जी बी हमारा अपडेट का था, जीरो पॉइंट निन्यानवे जी बी था डाउनलोड फाइल। तो वो आपको टेम्प्रोरी फाइल में यहाँ पे अब दिखा रहा है कि मात्र एक पॉइंट अठारह जी बी बचा है। तो कोई दिक्कत नहीं, समझ गए होंगे आप। तो इस तरह से आप अपने डाटा को क्लीन कर सकते हैं, अपने सी ड्राइव को क्लीन कर सकते हैं, मतलब कोई भी टेम्प्रोरी फाइल उसमें नहीं बचेगा, थंबनेल्स जो भी होता है एक्स्ट्रा चीज़ जो आपके काम का नहीं है तो आप उसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो ये तरीका आप जान गए हमारा पांचवा। छठा नंबर हमारा तरीका है टास्क मैनेजर पे देखना। तो टास्क मैनेजर ये जो आप नीचे देख रहे हैं इसको हम लोग कहते हैं टास्क बार। तो टास्क बार पे आप राइट क्लिक कीजिएगा।
टास्क मैनेजर पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि आपका सीपीयू कौन कितना यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सारा दिखेगा, देख रहे हैं। परफॉर्मेंस पे जाएंगे तो यहाँ से भी दिख जाएगा, और यहाँ प्रोसेस में देखिए आप आके ऐप दो चल रहा है, ओबीएस स्टूडियो टास्क मैनेजर। तो ओबीएस स्टूडियो कह रहा है कि ये चौंसठ परसेंट ले रहा है और टोटल आपका सीपीयू यूजेस कितना हो रहा है, सत्तर परसेंट मेमोरी, बयालीस percent disk zero percent, network zero percent, net अभी काम नहीं कोई नहीं ले रहा, पावर यूजेस जीरो है। तो देखिए, तो यहाँ से आपको सारा सॉफ्टवेयर आपको दिख जाएगा। अगर आप किसी को अब यहाँ से बंद करना चाहते हैं, आपको लगता है जैसे ओबीएस स्टूडियो मेरा तो ये अभी इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा, इसी वजह से आपको इतना ज़्यादा दिखा रहा है। अगर आप इसको बंद करना चाहें और मान लीजिए बहुत सारा सॉफ्टवेयर आपका रन हो रहा है, अगर आप बंद करना चाहते हैं तो आप यहीं पे इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे आपको देगा एंड टास्क। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो एप्लीकेशन जो है वो आपके कंप्यूटर में काम करना बंद कर देगा, कोई दिक्कत नहीं। तो और ये चीज़ हो गया। ये तो हमारा छः नॉर्मल तरीका था कि आप अपने कंप्यूटर को एकदम क्लीन कर सकते हैं, स्पीड बूस्ट कर सकते हैं। अगर आपका इन सब काम करने के बाद भी अगर आपको कंप्यूटर को लगता है कि आपका कंप्यूटर स्पीड नहीं हुआ है, तो आपको एक फाइनल तरीका है जो विंडोज़ टेन में ही आती है, उससे पहले विंडोज़ सेवन या थ्री में वो आपको नहीं मिलता था। यहाँ पे आपको मिलेगा reset this PC, R E reset this PC. इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो फाइल्स मिलेगा। तो यहाँ पे पहले गेट स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा आप। तो जैसे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दो तरीके का फाइल आता है, कीप माई फाइल, इसमें कहा remove apps and settings but keep your personal file. इसमें क्या होगा कि आपका सारा ऐप हट जाएगा, लेकिन जो भी सेटिंग्स आपका पर्सनल फाइल है वो आपका बच जाएगा। और दूसरा तरीका आपको देगा रिमूव एवरीथिंग। जैसे आपका नया कंप्यूटर आया था, आप फोन में रीसेट मारते हैं तो क्या होता है, एकदम नया हो जाता है। तो आप कंप्यूटर में भी रीसेट मार सकते हैं विंडोज टेन में, रिमूव एवरीथिंग। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके कंप्यूटर का सारा चीज़ हट जाएगा और आपका कंप्यूटर बिल्कुल नया हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रख के करना है। आपको लगे कि अगर आपको सारा फाइल्स रखना है तो कीप माई फाइल वाला ऑप्शन लीजिएगा। आपको लगता है कि हमको कंप्यूटर को बिल्कुल नया कर देना है, हमको कोई भी चीज़ कंप्यूटर में नहीं चाहिए, तो आप रिमूव एवरीथिंग करके आगे सेटअप बढ़ाइएगा, तो आपका सारा चीज़ रीसेट हो जाएगा। आपका कंप्यूटर बिल्कुल जब स्टार्ट होगा इस फाइल कंप्लीट होने के बाद तो बिल्कुल एकदम फ्रेश, एकदम नया जैसे आप कंप्यूटर लाए थे खरीद के वैसा ही काम करेगा। तो चले, ये था हमारा तरीका। यहाँ पे सात तरीका हम आपको बताए जिससे आप क्या कर सकते हैं, आप अपने कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ा सकते हैं।
आपको पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमने अब जो तरीका आपको बताया उसका आप प्रैक्टिकल करके ज़रूर देखें। उसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।